सो गुड मॉर्निंग गाइस, और आपके CRACK EXAM चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में 3 जून के इंपॉर्टेंट Current Affairs को हम लोग कवर करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है कि हाल ही में किसे संयुक्त राष्ट्र के लिए भारत के राजदूत और स्थायी प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त किया गया है? तो आंसर होगा इंद्रमणि पांडे को। तो अभी इंद्रमणि पांडे को संयुक्त राष्ट्र के लिए भारत के अगले स्थायी प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त किया गया है। तो अब ये संयुक्त राष्ट्र के 25 से अधिक जो इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनमें भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे, जैसे डब्ल्यू एच ओ वगैरह में भारत को ये रिप्रेजेंट करेंगे। अच्छा, स्थायी प्रतिनिधि से आपको कुछ याद आया होगा, परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव। अभी कुछ दिन पहले ही हम लोगों ने पढ़ा था टी एस तिरुमूर्ति, इनको भी यूनाइटेड नेशन में भारत का स्थायी प्रतिनिधि नियुक्त किया गया था, तो वो नाम भी आप याद रखना। बाकी ब्रजेंद्र नवनीत की बात करेंगे, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में भारतीय राजदूत बने थे। राजीव टोपनो वर्ल्ड बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का वरिष्ठ सलाहकार, सीनियर एडवाइजर इनको बनाया गया था। और आभास झा, ये भी इंपॉर्टेंट नाम है, ये इंडियन इकोनॉमिस्ट हैं और अभी इन्हीं को वर्ल्ड बैंक ने साउथ एशिया में जलवायु परिवर्तन और आपदा जोखिम प्रबंधन का प्रैक्टिस मैनेजर नियुक्त किया था। अब यहाँ पे बात संयुक्त राष्ट्र के है, यूनाइटेड नेशन के बारे में जान लेते हैं। ये देखो, इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को और यही कारण है हम हर साल 24 अक्टूबर को यूनाइटेड नेशन डे के रूप में मनाते हैं। वैसे 24 अक्टूबर को और कौन-कौन से डे होते हैं? एक तो नेशनल फूड डे होता है और एक वर्ल्ड पोलियो डे भी होता है। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है और उसके सेक्रेटरी जनरल हैं एंटोनियो गुटेरेस, जो कि पुर्तगाल से हैं। पुर्तगाल की कैपिटल लिस्बन है। अच्छा, यहाँ से एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूँ। अभी पिचहत्तरवें यानी कि seventy fifth United Nation General Assembly का अध्यक्ष किसको चुना गया है? तो वोल्कान बोजकिर को, जो कि टर्की से हैं। एक तो ये पॉइंट याद रखो। उसके अलावा भी आपको याद ही होगा कि भारत को 2 साल के लिए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के गैर स्थायी सदस्य के रूप में चुन लिया गया है। इसके अलावा यूनाइटेड नेशन से, हाँ एक और पॉइंट याद रखो, अभी केरल के जो स्वास्थ्य मंत्री हैं के के शैलजा, इनको भी सम्मानित किया है यूनाइटेड नेशन ने। क्यों किया? तो कोरोना वायरस से निपटने और उसको कंट्रोल करने में जो इनके प्रयास रहे हैं उसके लिए। तो इतने पॉइंट्स आपको यूनाइटेड नेशन से याद रखने। बढ़ते हैं आगे। फिर है, हाल ही में पाकिस्तानी सेना में पहली महिला लेफ्टिनेंट जनरल के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? तो आंसर होगा निगार जौहर को। तो अभी पाकिस्तानी सेना ने मेजर जनरल निगार जौहर को पहली महिला लेफ्टिनेंट जनरल के रूप में नियुक्त किया है और इसी के साथ ये पाकिस्तान की पहली महिला अधिकारी बन गई है पाकिस्तान की सेना में लेफ्टिनेंट जनरल के पद पर नियुक्त होने वाली। एक्चुअली में इन्हें पाकिस्तान सेना की पहली महिला सर्जन जनरल के रूप में नियुक्त किया गया है। बाकी विनी महाजन, ये इंपॉर्टेंट नाम है, पंजाब की पहली महिला चीफ सेक्रेटरी बनी थी अभी। मनमीत कौर तो पाकिस्तान की पहली सिख महिला पत्रकार हैं जिन्हें ब्रिटेन में एक प्रतिष्ठित पुरस्कार के लिए नामित किया गया था। बाकी अनमोल नारंग अभी यूएस मिलिट्री एकेडमी से ग्रेजुएट होने वाली पहली सिख महिला बनी थी ये। अब बात पाकिस्तान की है तो ये रहा मैप में पाकिस्तान, कैपिटल इस्लामाबाद है, करेंसी है पाकिस्तानी रुपया, प्रेसिडेंट है आरिफ अलवी और प्रधानमंत्री है इमरान खान। अच्छा, भारत और पाकिस्तान के बीच की जो बॉर्डर लाइन है उसको क्या कहते हैं?
रेड क्लिफ लाइन कहते हैं। अच्छा, एक बार एग्जाम में ये प्रश्न पूछा जा चुका है कि पाकिस्तान के पहले प्रधानमंत्री का नाम क्या था? लियाकत अली खान था। उसके अलावा पाकिस्तान से दो इंपॉर्टेंट नाम मैं आपको और बताऊंगा। अभी पाकिस्तान एयरफोर्स के पहले हिंदू पायलट बने थे, उनका नाम है राहुल देव। इसके अलावा पिछले साल पाकिस्तान में हिंदू समुदाय की पहली महिला जज बनी थी, उनका नाम भी याद रखो सुमन कुमारी, क्योंकि इनका नाम एग्जाम में आ चुका है। इसके अलावा एक और पॉइंट सुनो, इस्लामाबाद में पहला हिंदू मंदिर बनाया जा रहा है जो कि एक कृष्ण मंदिर है, तो ये भी आप ध्यान रखना। इसके अलावा पाकिस्तान ट्रांसजेंडर महिला को संयुक्त राष्ट्र प्रतिनिधि मंडल में शामिल करने वाला पहला देश भी बना है और उन ट्रांसजेंडर महिला का नाम क्या है? आयशा मुगल है। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में किस राज्य या यूनियन टेरिटरी में पौधे लगाओ पर्यावरण बचाओ अभियान शुरू किया जाएगा? तो आंसर होगा दिल्ली में। तो दिल्ली में प्रदूषण को कम करने के लिए दिल्ली सरकार 10 जुलाई से लेकर 26 जुलाई तक यानी कि 17 दिनों तक वृक्षारोपण अभियान शुरू कर रही है, जिसका नाम है पौधे लगाओ पर्यावरण बचाओ अभियान। अच्छा, दिल्ली के बारे में तो हम दो तीन दिन से कंटिन्यू पढ़ रहे हैं, तो एक बार फिर रिवाइज कर लेते हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री आप जानते ही हो अरविंद केजरीवाल है और वहां के लेफ्टिनेंट गवर्नर का नाम है अनिल बैजल। उसके अलावा याद रखना दिल्ली में देश का पहला प्लाज्मा बैंक बनाया जाएगा और अभी दिल्ली में सीरो सर्वे भी शुरू किया गया था। उसके अलावा अभी दिल्ली सरकार ने ही एक्सेस कोरोना एप्लीकेशन को लॉन्च किया था। उसके अलावा ऑपरेशन शील्ड को भी लॉन्च किया था और फाइव टी प्लान को भी शुरू किया था कोविड नाइन्टीन के स्प्रेड को, उसके प्रसार को फैलने से रोकने के लिए। और दिल्ली का जो प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन है उसका नाम बदल करके सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन कर दिया गया है। अभी आपको याद भी होगा आईआईटी दिल्ली ने प्रकृति नाम से एक पोर्टल लॉन्च किया था कोविड नाइन्टीन के प्रसार की भविष्यवाणी करने के लिए। और दिल्ली में ही अस्पतालों के जो बिस्तर होते हैं, जो बेड है, उनके वास्तविक समय की जानकारी, रियल टाइम इंफॉर्मेशन लेने के लिए एक मोबाइल एप्लीकेशन भी लॉन्च किया था जिसका नाम है दिल्ली कोरोना, जिससे पता लगेगा भाई कितने बेड खाली हैं, कितने बेड खाली नहीं है। अच्छा, एक प्रश्न आज मैं आपसे दिल्ली से पूछता हूँ। यहाँ पे एक स्टेडियम है जिसका नाम अरुण जेटली जी के नाम पे रखा गया है, उस स्टेडियम का नाम आपको बताना है। प्रश्न समझ गए ना? तो चलो देखते हैं किस किस को याद है। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में किस भारतीय अमेरिकी को 2020 ग्रेट इमिग्रेंट सम्मान से सम्मानित किया जाएगा? तो आंसर होगा, एक तो देखो सिद्धार्थ मुखर्जी है और एक राज चेट्टी है, तो इन दोनों को इस सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। तो कोविड 19 स्वास्थ्य संकट को दूर करने के प्रयासों में योगदान देने वाले दो भारतीयों तो कोविड 19 स्वास्थ्य संकट को दूर करने के प्रयासों में योगदान देने वाले दो भारतीय अमेरिकी को उन 38 प्रवासियों में शामिल किया गया है जिन्हें इस साल अमेरिका के स्वतंत्रता दिवस समारोह पर अमेरिकन फाउंडेशन के द्वारा 2020 ग्रेट इमिग्रेंट सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। तो उन दोनों के नाम याद रखो आप, तो जो भारतीय अमेरिकी हैं उनके नाम याद रखो, सिद्धार्थ मुखर्जी और राज चेट्टी। ये जो सिद्धार्थ मुखर्जी हैं आपको बता दूं, ये एक पुलित्जर पुरस्कार विजेता है, ये एक ऑन्कोलॉजिस्ट हैं यानी कि कैंसर विशेषज्ञ हैं। और जो दूसरे हैं प्रोफेसर राज चेट्टी, ये हार्वर्ड ये हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में इकोनॉमी के प्रोफेसर हैं। बढ़ते हैं आगे।
फिर है हाल ही में किसे एशिया रीजन के लिए कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरी प्राइज 2020 से सम्मानित किया गया है? तो आंसर होगा कृतिका पांडे को। अच्छा देखो, आपको ये क्वेश्चन पढ़ा पढ़ा लग रहा होगा क्योंकि ये क्वेश्चन मैं आपको पहले भी बता चुका हूं जब इनको ये अवार्ड देने की घोषणा हुई थी, पर अभी इनको ये अवार्ड दे दिया गया तो मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो कृतिका पांडे, इन्हें एशिया रीजन के लिए कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरी प्राइज 2020 से सम्मानित किया गया है। इनको ये जो अवार्ड है the great Indian tea and snakes story के लिए मिला है। और ये जो कृतिका है ये झारखंड से हैं। इसके अलावा कुछ और नाम मैं आपको बताऊं, जैसे कि अभी हमने पढ़ा था राजेंद्र सिंह के बारे में। अभी ब्रिटिश जो प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन, उन्होंने इनको पॉइंट्स ऑफ लाइट्स ऑनर सम्मान से सम्मानित किया था। बाकी अमर्त्य सेन बहुत इंपॉर्टेंट नाम है। जर्मनी का प्रतिष्ठित शांति पुरस्कार मिला है इनको। और रतन लाल तो और भी इंपॉर्टेंट है, विश्व खाद्य पुरस्कार 2020 जीता था इन्होंने। देखना ये जो नाम है ना अमर्त्य सेन और रतन लाल वाला, ये किसी न किसी एग्जाम में डेफिनेटली पूछा जाएगा, तो इनको रट लेना। बढ़ते हैं आगे। अच्छा, इन्हीं के साथ मैं आप लोगों को बता दूं कि आज शाम को छह बजे आपके वीकली Current Affairs का, मतलब जून वाले महीने के जो वीकली Current Affairs चल रहा है उसमें फोर्थ वाले वीक का पहला वाला पार्ट हम लोग करने वाले हैं। शाम को छह बजे आना है, शाम को याद रखना कितनी बजे, छह बजे। अच्छा, इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप लोगों के लिए कि हमारी जो टॉपिक वाइज Current Affairs की सीरीज चल रही है, जिसमें हम जनवरी से लेके जून तक टॉपिक वाइज Current Affairs को कवर कर रहे हैं। तो अभी बुक्स वाला सेक्शन चल रहा है हमारा, तो बुक्स में तो हमने पहला पार्ट कवर ही कर लिया था, यानी कि जनवरी फरवरी की बुक्स हो गई थी। अब मार्च अप्रैल की जो बुक्स हैं, यानी कि बुक्स का सेकंड वाला पार्ट मैंने अपलोड कर दिया है रात में। तो अगर KHABRI एप्लीकेशन में जो अपना नया चैनल अपन ने बनाया है CRACK EXAM STATIC, वहां पे जाकर के आपने मुझे फॉलो करके बेल आइकन दबाया होगा तो नोटिफिकेशन आपको मिल गया होगा, और नहीं मिला है तो यहाँ डिस्क्रिप्शन में भी मैंने आपको लिंक दे दिया है, CRACK EXAM STATIC करके उस चैनल का नाम है, तो उस लिंक पे जाना, डायरेक्ट वहां पे पहुंच जाओगे, तो उसको सुन लो। और अगले दो तीन दिन में थर्ड वाला पार्ट भी आ जाएगा ताकि पूरी बुक्स आपकी कंप्लीट हो जाएंगी। फिर हम अगला कोई टॉपिक लेंगे दूसरा वाला। फिर अभी किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ई ग्रंथालय यानी कि ई लाइब्रेरी का उद्घाटन किया है? तो आंसर होगा उत्तराखंड। तो उत्तराखंड के जो मुख्यमंत्री हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत, उन्होंने राज्य के विश्वविद्यालयों और महाविद्यालयों में ई लाइब्रेरी को शुरू किया है और अभी इसमें पांच यूनिवर्सिटीज और 104 कॉलेजेस को जोड़ा गया है। तो इस ई लाइब्रेरी के माध्यम से छात्रों को 35 लाख बुक्स अवेलेबल हो पाएंगी और ढाई लाख से ज्यादा छात्र इससे जुड़ पाएंगे। साथ में भी उत्तराखंड के जो शिक्षा मंत्री हैं डॉक्टर धन सिंह रावत, उन्होंने कहा है कि इसी के साथ उत्तराखंड पहला राज्य भी बन गया है जहां पर हर कॉलेजेस को ई लाइब्रेरी से जोड़ा गया है। अब बात उत्तराखंड की है तो ये रहा मैप में उत्तराखंड। देखो उत्तराखंड की कैपिटल देहरादून है, लेकिन अभी इसकी समर कैपिटल भी बन गई है जिसका नाम है गैरसैंण। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत, गवर्नर हैं बेबी रानी मौर्य।
और अभी दो तीन दिन पहले ही हम लोगों ने एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ा था कि भारत का पहला लाइकेन पार्क ये कहाँ पे बना है? ये उत्तराखंड में, उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले के मुनस्यारी में बना है। अभी उत्तराखंड ने दृष्टि पोर्टल को भी लॉन्च किया है, उसके अलावा संपर्क दीदी मोबाइल एप्लीकेशन को भी लॉन्च किया था। उसके अलावा भारत का पहला ग्लास फ्लोर सस्पेंशन ब्रिज ये आपके ऋषिकेश में बनेगा गंगा नदी के ऊपर। और कृषि भूमि को पट्टे यानी कि लीज पर देने वाला पहला राज्य भी आपका उत्तराखंड ही है। देखो यहाँ से एक डैम बहुत एग्जाम में पूछा जाता है, टिहरी डैम, ये आपका उत्तराखंड में है और किस नदी पे है? तो भागीरथी नदी पे है। और एक नेशनल पार्क भी काफी एग्जाम में पूछा जाता है, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, जो कि भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है और इसे पहले हेली नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता था। और अभी ये न्यूज में क्यों रहा था? ये न्यू, न्यूज में इसलिए रहा था क्योंकि क्वारंटाइन फैसिलिटी बनी थी जानवरों के लिए यहीं पे। हम काफी बार पढ़ रहे हैं कि इंसानों के लिए क्वारंटाइन सेंटर बनाए जा रहे हैं कई जगह पे, लेकिन इंसानों के लिए तो बन रहे हैं, जानवरों के लिए भी बना था और जानवरों के लिए पहला यहीं पे बना था, तो ये आपको याद रखना है। और देश का जो दूसरा ट्यूलिप गार्डन है वो भी उत्तराखंड में बनेगा, उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में। और देश का पहला ट्यूलिप गार्डन कहाँ पर है वो भी याद होना चाहिए, वो आपके जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में है। यहाँ पे आपको दो टाइगर रिजर्व मिलेंगे, एक तो राजाजी टाइगर रिजर्व और एक जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व। इसके अलावा अभी उत्तराखंड ने अपना सबसे बड़ा जैविक विविधता पार्क भी बनाया है। अच्छा, पार्क से अभी और कौन कौन से पार्क आप याद रख सकते हो? एक तो आपको याद होगा हिमाचल प्रदेश ने जो पंचवटी योजना चलाई थी, किस लिए चलाई थी? बुजुर्गों के लिए पार्क बनाने के लिए। और उसके अलावा हम हमारे देश में 200 नगर वन भी बना रहे हैं। और एक और पार्क आप याद रख सकते हो, मिसाइल पार्क, ये आपका बनाया जा रहा है आईएनएस कलिंग में। और इस मिसाइल पार्क का नाम क्या रखा है? अग्निपथ रखा है। तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड, इंग्लिश में बोलेंगे तो central board of film certification, इसके नए सीईओ कौन बन गए हैं? तो आंसर होगा रविंदर भाकर बन गए हैं। और ये किनका स्थान लेंगे? अनुराग श्रीवास्तव का स्थान लेंगे। मतलब ये जो बोर्ड है ये फिल्म को रेटिंग देने का काम करता है, फिल्म रेटिंग के सेक्टर में ये काम करता है। तो इनका नाम याद रखो, सिंपल सा रविंदर भाकर नाम है। बाकी विक्रम पावह ये बीएमडब्ल्यू ग्रुप इंडिया के अध्यक्ष बने थे अभी। और दिलीप ओमान ये स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष बने थे। बाकी गोविंद राजुलू चिंतला, ये भी इंपॉर्टेंट नाम है, नाबार्ड के नए अध्यक्ष बने हैं। उसके अलावा central board of film certification, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है, स्थापना 1951 में हुई थी और इसके जो चेयरमैन है उनका नाम है प्रसून जोशी। फिर है हाल ही में इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन के नए अध्यक्ष चेयरमैन के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? तो आंसर होगा श्रीकांत माधव वैद्य को। तो अभी हाल ही में श्रीकांत माधव वैद्य ने इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन के अध्यक्ष का पद संभाल लिया है और इन्होंने किनकी जगह ली है? संजीव सिंह का स्थान लिया है इन्होंने, जो कि अभी 30 जून को रिटायर्ड हो गए हैं। तो सिंपल सा याद रखना है श्रीकांत माधव वैद्य का नाम। बाकी नितिन मेनन, ये इंपॉर्टेंट नाम है, अभी आईसीसी के एलीट पैनल में शामिल होने वाले तीसरे भारतीय और सबसे युवा अंपायर बने थे। बाकी प्रमोद अग्रवाल कोल इंडिया के सीएमडी बने हैं और कृष्णेंदु मजूमदार ये बाफ्ता के नए अध्यक्ष बने थे। अच्छा, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन, पहले तो इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसका जो स्थापना 1959 में हुआ था, ये हो गया। अब एक पॉइंट मैं आपको बताता हूँ, कल ही हम लोगों ने पढ़ा था इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन और एनटीपीसी ये मिलकर के दिल्ली में वेस्ट टू एनर्जी प्लांट बनाएंगे। कहां पे? दिल्ली के ओखला में। कल ही हम लोगों ने पढ़ा था, याद रखना। बढ़ते हैं आगे। और गाइज अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज इसे लाइक करते हुए चलना। देखिए आप लोगों ने अभी लाइक किया है या नहीं किया है, नहीं किया है तो अभी इसको लाइक कर दीजिए, लास्ट तक आप लोग भूल जाओगे मैं कह रहा हूँ। और हाँ, इसे शेयर भी जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ में। और अगर आप में से कोई स्टूडेंट इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहा है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद में पास में बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आगे के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें, ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस न हो। बेल आइकन को प्रेस करना जरूरी है। चलिए बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में किस राज्य में एशिया का पहला कॉन्टिन्यूअस गैल्वेनाइज्ड रेबार उत्पादन सुविधा केंद्र का उद्घाटन किया गया? तो आंसर होगा पंजाब में। रेबार मतलब क्या होता है? रेबार मतलब होता है सरिया, R E B A R, rebar. Rebar का वैसे पूरा नाम होता है रेनफोर्समेंट बार, हिंदी में सरिया बोलते हैं। तो हमारे जो अभी स्टील, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान जी, उन्होंने पंजाब के गोबिंदगढ़ में एशिया का पहला continuous galvanised rebar production facility का उद्घाटन किया है। तो अब यहाँ पे कॉन्टिन्यूअस जो गैल्वेनाइज्ड रेबार है उसका प्रोडक्शन किया जाएगा। बेसिकली भारत को और आत्मनिर्भर बनाने के लिए ये सब किया जा रहा है। इससे भारत को आत्मनिर्भर बनाने में मदद मिलेगी, हमें कम से कम चीज़ों को इंपोर्ट करना पड़ेगा, आयात करना पड़ेगा। अब बात पंजाब की है तो ये रहा मैप में पंजाब। कैपिटल क्या है इसकी? चंडीगढ़ है। मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह हो गए और गवर्नर है वीपी सिंह बदनौर। अभी आपको याद होगा कि पंजाब की सरकार ने घर घर निगरानी एप्लीकेशन को लॉन्च किया था और विनी महाजन का नाम तो मैंने आपको पीछे ही बता दिया, पंजाब की पहली महिला मुख्य सचिव चीफ सेक्रेटरी बनी है। उसके अलावा कोवा पंजाब एप्लीकेशन भी लॉन्च किया गया था। अच्छा, क्या आप मुझे बता सकते हो अभी पंजाब ने सरकारी कर्मचारियों की जो रिटायरमेंट एज है उसको साठ से घटा करके कितना कर दिया था? 58 कर दिया था, जबकि तमिलनाडु सरकार ने 58 से बढ़ा करके 59 करा था। उन्होंने बढ़ाया था, इन्होंने घटाया है। और आईआईटी रोपड़ जो कि पंजाब में है, अभी ये न्यूज में क्यों था? क्योंकि इसने वार्ड बोट नाम से एक रोबोट बनाया था। फिर हाल ही में केरल सरकार ने विदेश और अन्य राज्यों से लौटने वाले पेशेवरों के लिए किस नाम से एक प्रोजेक्ट शुरू किया है? तो आंसर होगा ड्रीम केरल प्रोजेक्ट। तो अभी केरल सरकार ने कोविड 19 महामारी के कारण जो लोग अपनी नौकरी खोने के बाद विदेशों से या दूसरे राज्यों से केरल में लौट रहे हैं तो उनकी क्षमता और उनके अनुभव, उनके एक्सपीरियंसेस का लाभ उठाने के लिए ड्रीम केरल प्रोजेक्ट शुरू करने की घोषणा की है केरल सरकार ने। अब बात केरल की है तो ये रहा मैप में केरल। याद रखना केरल को ही गार्डन ऑफ स्पाइस मसालों का बाग भी कहा जाता है। कैपिटल इसकी तिरुवनंतपुरम है। मुख्यमंत्री है पिनाराई विजयन, गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान और यहाँ के चीफ जस्टिस का नाम है एस मणिकुमार। इसके अलावा केरल से आप क्या पॉइंट याद रख सकते हो कि अभी वृद्ध व्यक्तियों के लिए मिशन ग्रैंड केयर योजना शुरू की थी कि केरल सरकार ने, और रैपिड स्क्रीनिंग के लिए तिरंगा नाम से वाहन भी शुरू किया था, और एक दरवाजा वितरण योजना भी यहीं पे शुरू की गई थी। उसके अलावा जियो फेंसिंग एप्लीकेशन का प्रयोग करने वाला पहला राज्य भी बना था केरल। और केरल में ही आपको मिलेगा सबरीमाला मंदिर। और एक और मंदिर एग्जाम में पूछा जाता है मीनाक्षी मंदिर, जो कि आपको तमिलनाडु में मिलेगा। और कोणार्क सूर्य मंदिर यह भी न्यूज में रहा था, और ये आपको कहाँ मिलेगा? ये उड़ीसा में मिलेगा। उसके अलावा केरल सरकार ने डिजिटल साक्षरता अभियान मैं भी डिजिटल हूँ ये भी शुरू किया था। और केरल के मुख्यमंत्री ने ड्रग माफिया से निपटने के लिए योद्धावू एप्लीकेशन को लॉन्च किया था। उसके अलावा केरल में ही के फोन नाम से गरीबों को फ्री इंटरनेट देने के लिए ये के फोन नाम का प्रोजेक्ट भी शुरू किया है। उसके अलावा ब्रेक द चेन अभियान, ब्रेक द चेन कार्टून अभियान भी शुरू किया था। और आप जानते ही हो प्लाज्मा थेरेपी को यूज करने वाला पहला राज्य आपका केरल ही है। और एक आर श्रीलेखा का नाम भी याद रखो, केरल की पहली महिला डीजीपी बनी थी और देश की पहली सुपर फैब लैब ये भी स्थापित की गई थी केरल में ही। तो ये पॉइंट्स आप ध्यान रखना केरल से जो अभी न्यूज में थे। बढ़ते हैं आगे। फिर अभी हाल ही में सिएरा लियोन गणराज्य में भारत का अगला राजदूत यानी कि Ambassador किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा राकेश कुमार अरोड़ा को। तो सिएरा लियोन जो कि एक वेस्ट अफ्रीकन कंट्री है और उसी में राकेश कुमार अरोड़ा को भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। बाकी संतोष झा ये बेल्जियम में भारतीय राजदूत बने थे। और गायत्री कुमार इंपॉर्टेंट नाम है, ब्रिटेन में भारतीय उच्चायुक्त बनी थी, उच्चायुक्त यानी कि High commissioner. और रवीश कुमार ये फिनलैंड में भारतीय राजदूत बने थे। देखो राजदूत मतलब Ambassador होता है, उच्चायुक्त मतलब High commissioner होता है, और दोनों में अंतर क्या होता है ये मैं आपको डिटेल में बता चुका हूँ। और देखो अगर आप में से कोई इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहा है तो आपको बता दूं, अभी जनवरी से लेकर जून तक जितने भी आपके उच्चायुक्त और राजदूत नियुक्त हुए हैं उनका एक सेपरेट ऑडियो बना करके, और कल तो मैंने वीडियो भी उसका बना करके अपलोड कर दिया है, तो आप वो सुन भी सकते हैं और देख भी सकते हैं, ताकि आपके सारे फंडे क्लियर हो जाएंगे, एक पूरा कंप्लीट टॉपिक आपका कवर हो जाएगा। बाकी यहाँ पे सिएरा लियोन की बात कर लेते हैं तो ये रहा मैप में सिएरा लियोन, कैपिटल इसकी फ्री टाउन है और करेंसी है सिएरा लियोनन लियोन। बढ़ते हैं आगे। फिर अभी हाल ही में किसे भारतीय जनसंचार संस्थान यानी कि Indian Institute of Mass Communication का महानिदेशक यानी कि डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया है? तो आंसर होगा संजय द्विवेदी को। तो अभी प्रोफेसर संजय द्विवेदी को Indian Institute of Mass Communication का नया डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया है। अच्छा, ये तो है संजय द्विवेदी। संजय कोठारी को जानते हो? अभी ये चीफ विजिलेंस कमिश्नर, मुख्य सतर्कता आयुक्त बने थे। और बिमल जुल्का चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर यानी कि मुख्य सूचना आयुक्त बने थे। और उदय कोटक ये कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के अध्यक्ष बने थे। वैसे ये कोटक महिंद्रा बैंक के एमडी सीईओ हैं। अच्छा, ये जो Indian Institute of Mass Communication है, ये सूचना और प्रसारण मंत्रालय के अंतर्गत आने वाला एक स्वायत्त संस्थान यानी कि ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है। तो अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा गया था अभी किस राज्य की सरकार ने हमारा घर हमारा विद्यालय योजना शुरू की है, तो सही उत्तर था ऑप्शन बी मध्य प्रदेश। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइज अगर वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया, इसे लाइक करना भूल गए तो सबसे पहले एक थम्स अप इसे दीजिएगा और इसे शेयर भी कर दीजिएगा। तो गाइज इन सभी क्वेश्चंस का क्विज बना करके मैंने एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया है, तो अगर आपने वीडियो बिल्कुल ध्यान से देख लिया है तो वहां जाइए और इन सभी क्वेश्चंस का आप प्रैक्टिस लगा लीजिए, ताकि ये सारे क्वेश्चंस आपको अच्छी तरीके से याद हो जाए। और जो नए स्टूडेंट इसे पहली बार देख रहे हैं, आपको बता दूं कि क्विज में अब रैंकिंग फीचर भी ऐड हो चुका है। तो अगर आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन राइट करते हो तो आपका नाम आपके फोटो के साथ टॉप टेन स्टूडेंट्स में आपको दिखाई देगा। आपको ही नहीं, जितने भी लोग क्विज लगाएंगे उन सबको दिखाई देगा, कुछ इस तरीके से, ताकि आपको भी एक अंदर से मोटिवेशन मिल सके कि आपको भी यहां तक पहुंचना है, ताकि सब लोग आपको टॉप टेन में देख सकें। और वैसे भी आप तो आपके इन Current Affairs का रिवीजन करवाने के लिए मैं इसका ऑडियो भी तैयार कर रहा हूं, तो दिन में चार से पांच मिनट निकाल करके वो आप ऑडियो सुन लीजिए, ताकि आपका इन Current Affairs का फिर से रिवीजन हो जाए। क्योंकि आपको पता है चीजों को पढ़ना इंपॉर्टेंट है, लेकिन समय समय पर उनका रिवीजन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। रिवीजन नहीं करोगे तो वो सारी चीजें आप भूल जाओगे। तो आप ही के लिए मैं इसका रिवीजन ऑडियो तैयार कर रहा हूँ। तो उस ऑडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां जाकर के आप मुझे फॉलो कर लीजिए। और फॉलो करने के बाद में पास में जो बेल आइकन आएगा आप उसे जरूर दबा लेना, ताकि जब भी मैं ऑडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और एप्लीकेशन अगर अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किए तो उसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, वहीं पे आपको क्विज, वीडियो, पीडीएफ सब मिल जाएंगे। तो इस प्रश्न का उत्तर आता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करिए। चलिए अब मिलते हैं Current Affairs के रिवीजन वीडियो में। Thank you guys.